सबी सुताओं को पंडित देवु चौधरी के नमस्कार आप सुन रहे हैं नमस्कार भोपाल पंडित देवु चौधरी जी सबस्परे तो आपका काश्वाणी के लोकपरी कारिकम नमस्कार भोपाल में बहुत बहुत स्वागत है नमस्कार कला जगत के क्षित्र में अपनी विशिरिश पहचार बनाती जा रही है भुपाल की नगरी इस नगरी से आपका कितना जुडाव रहा है और क्या तब दिलिया आप महसूस कर रहे हैं विशिरिश रूप से संगीत के क्षित्र को देखते हुए एक मात्र प्रदेश रहे हैं हिंदुस्तान में जो संगीत के प्रचार के लिए जितना क्या किसी प्रदेश ने नहीं किया अब ही मैं कुछ दिन पहले कानिदास के लिए बजात गया प्रदेश में इस संगीत के प्रचार में जो किया खासके भूपल में हो रहा है आजकल बहुत प्रचर कर रहे हैं मुझे खुशी है कि इस तरह से और हो तो और अच्छा है अजया पंडी जी सितार की जहनकार उसका माधोरे हर किसी को मुख्रे करता है सब को समोहित कर देता है और चुकि आपका तालग तो पिछले 65 बरस से ज़्यादा से है तो आपको इस सितार को थामने में इसको अपने करीब रखने में कितना संतोश का अनुभा होता है और क्या अनुभूती होता है भगवान की माध्या में सुवरे इश्वर अमरे गुरुजी उस्ताद मुश्टाक अली खांसाब बोलते थे इसमें इतनी शक्ती है कि आपको नाकिबल मन को शरीर को शान कर देते हैं जब तक इसके समझ नहीं आते हैं हम अंधेरे में भटकते रहते हैं सही का आपने के संगीत में वो ताकत है जिसके आप इश्वर तक पहुंच सकते हैं उसे साक्षातकार आपको खो सकता है आपने एक बड़ी यात्रा की है संगीत के क्षितर में एक सितारवादा के रूप में आपने एक ख्याती अर्जित की है कोशिश ये भी की है कि हिंदुस्तानी मौसकी को जनल जनल तक पहुंचाया जाए और ये जो आप लगातार सक्री हैं इस फील्ड में तो कितना परिवर्तान आप देख रहे हैं लोगों की सोच में और इंडियन के कासे कर मुजिक कर परतिज रुज़ान है उसके बारे में क्या कहींगे खुशी भी है प्रचार बहुत ज़्यादा हुआ अफसोस भी है कि कुछ ऐसे बातवन पैदा हो गई है जो संगीत की जो साधना के चीज़ आप जो कहने बार बार थोड़े से भूलने लगे थोड़े से कमर्शिल करने लगे आजके लगे जो कि ये संगीत की धारा की बीपदी थे आजकेल परिवर्त नहीं हो गया हमें सुनने वाले क्या असर उनका हो रहा है लेविल अप्रेसियेशन उनीचे आ गया लिकिन जो प्रयास हो रहे हैं उसको आप कहां तक सार्थक मानते हैं समारपन जिसको बोलते हैं वो काम हुआ संगीत सीखने के प्रती तो उसको उठान के लिए और कुछ क्या ऐसा होना चाहिए ताकि वापस वही सुरूप में श्यासित संगीत आ सके जिसकी हम सब काम ना करते हैं इच्छा करते हैं इससे बड़ा माद्य हम कोई नहीं है ऐसे सुनते सुनते लोग एक आदी हो जाए और अच्छे जब संगीत होंगी तो रेडियो बन करेंगे रेडियो बन नहीं कर देंगे तो सुनने वाले के ग्यान के लिए हम ते पर्फरमेस में जाके सिकानी चाहिए ऐसा कोई साधन चाहिए कोई प्रोग्राम चाहिए जिसमें सुनने वालों के लिए ग्यान बर्धन के लिए एक प्रोग्राम हमें regular होनी चाहिए पंडी जी आपका शमार उन सितार वादकों में होता है जिन्होंने अपने एक अलग शेली डवलप की है और जब वो सितार बादन कोई सुनता है तो समझ में आ जाता है कि पंडी जी बजा रहे है तो आपने कई रागों को भी आविशकार किया है जिसमें से बलास सारंग है, नुरंजिनी है, आशकी ललत है, कल्यानी बिलावल है, शिव मंजिरी है तो इनको इजाद करने के पीछे आपकी क्या सोच रही क्या आपने परिकल्पना इसके लिए तैयार की और आज ये राग किस सुरूप में है और जन जन तक आप पहुचा रहे हैं मैं तो जीते जी, मरते दम तक मैं प्रचार करता जाओंगा, बजाता जाओंगा, सिकाता जाओंगा कैसे हमने की इसके बताना बहुत मुश्किल है कोई भी कभी की कल्पना, कोई सोच के नहीं होता अगर लेखा कोते हैं, हाथ में कल्ण आगया, कोई को कहता है जिसके बदी होगा तो इस संगीत पर भी आचा होता है, जितने राग हमने बनाया है हमने नहीं बनाया, बन गया, गुरु कृपा से तो वो अपने आप शकल आगए उसके, एक राग है बिश्यश्वरी, हम उसके मिसाल के तौर पर बात करना चाहरे हैं कि वो अराग नौर्थ का नहीं है, तो आप फ्रीडम है आपका, स्वाधिन है आप, स्वाधिन दर्गाव अरतियनी जब जो भी कुछ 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 कर दें आरो ही आप रेक सोरुप देंगे एक शकल बनाया और सब कलाकार जितने लोग गुनी कलाकार ने इसको तालिफ करी मुझे मुझे आज की बात नहीं कर रहा हूँ, सत्तर की बात सदामिर खान सबसे जिन्दा थे, उन्हें ही मुझे तालिफ किया थे पंडिजी मैंने पढ़ा ये भी है कि आपने दुरलब वादिस संगीत की कुछ ऐसी कंपोजीशन को भी सहिजने का काम किया है जो लोगों तक किसी कार्म से पहुंच नहीं पा रही थी और आप काम को भी आगर बढ़ाने में आप आ गया है इसके बारे में कोई बताएं शोताओं को जो मैं काम पहला शुरू किया था वह कि बंदिश होगा बुनियादी बंदिश आज दुरलब हो गया बंदिश बगर हाली में में लोकसवचनल में एक डिम्य कहा था बर्तमन यूग में हम देख रहे हैं कि किसी की रूजहान कहिए परिशानी कहिए इग्नोर करते जा रहे हैं अस्थाई आंतरा होते हैं बंदिश में यह जो हिस्से हैं संचरी आभोग धुरुबद में होते हैं यह दुरलब होते चले आज तो हमने कुछ बंदिश जो दुल्लव बंदिश हैं, उनकी खोज करके, उनको हम डॉक्यमेंट कर रहे हैं, करके किताब के शकल में आधा निकाले और आधा निकालेंगे, और वो जो रागों का जो लूप सोते जा रहे हैं, उनकी तरफ हम कोशिश कर रहे हैं, एक किताब जो लूप सैथ, युद्यशर दुचर भागों का डॉक्ष होलु लूपकर निकारं। वोठीश कर निका रहे हैं, इइसुबेंटल कॉम्पजिशन पा निकाष, मैं सबल्दाश भागों करेंड़। तो जिसमें आप सुनेंगे कोई बजा रहे हैं आपको बता देगा उसके म्यूजिक जिनका अंदर वोकल का बंदिश ग्यान है यह नहीं वाके आपके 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 काम है और उम्मीद करते हैं कि जल्दी यह पूरा होगा और लोगों को इससे फायदा होगा अचाय समय जो बात चल रहा है कि संगीच के परचार प्रसार की और स्कूलों में एक विश्ए के रूप में संगीच को रखा जाया यह इस पर भी काफी चरचा हो रही है लेकिन गभीरता से लोग इसे जाने समझें उसके लिए क्या होना चाहिए इसा शिक्षक को आप आप क्या उसका चुनाव कैसे होना चाहिए जाए कि बच्चों तक सही बातें अच्छे धंग से पहुंच सकें शिक्षक के धरम होना चाहिए जाए कि आप सही काम करें और शिक्षक के दोज भी नहीं दूँगा उनका उपर आपने दस क्लास थोब दी एक दिन में वो विचल जाए कहाँ अब एक राग आप एक महिना दस महिना सीखो अब उनिवर्सिति में कहो विद्याला में कहो ओनी कर पाते आप अब एक साल में आपको बारा रग चोदार रग सेखरा पड़ेगा तो जो शिक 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 है कहाँ सी करेंगे हूँ मैं बीच साथ से लड़ाई कर रहा हूँ स्कूल में संगित का प्रचार हो इंट्रडाक्शन हो एजिस साबजेक्ट कमपल्सरी इसलिए जब तक कि कमपल्सरी नहीं होगा तब तक आप इसको इज़त नहीं देंगे अच्छा जैसे कि हम विबन चैरनलों पर भी देख रहे हैं कि फिल्म संगित को लेकर बहुत सारे कारे केम हो रहे हैं लाइट मुजिक को लेकर भी हो रहे हैं जितने जल्द से जल्द हो तो संगित के अमरे करल्यान हो जाएगा इन दनों आपके और क्या विश्रिश कातिवितियां चल रहे हैं क्या आपका को जैसा कारिकम चल रहा है ताकि जो छोटे-चोटे अभी बच्चे हैं और जो इस फील्म में आने के इच्छुक हैं उनको कुछ फायदा मिल सके और वो सितार के प्रती अपना रुच्छान दिखा सकें और इंडियन क्लासिकल मुजिक को भी और भी अच्छे से सीख सकें कलाकार बन सकें मेरे गुरी जी के नाम से हमने तियरा सल पहले एक सेंटर बनाया उस्तर मुष्टा के लिखा सेंटर फॉर काल्चर और बड़ी मुश्किल से पैसा उधार लेकि साउथ देली में जसुला में हमने एक इंस्टिटुशन बनाई इसके नाम रखे उमेक उस्तर मुष्टा के लिखान और वहाँ पर हम शिक्षा देने के हमारा प्लैन है कि सही महने में संगीत की जो प्रकिती जो है उसके जो सभाव है वो बचाय बनाय रखना पड़ेगा इस मिशन से में हमारे गुरु जी के जो सिखाया हुआ जरस्ते पर चलना चाहते हैं ना जाने कब तक काम आप होंगे मगर हमने इसी соглас सी चेटी से चुरु कर दिया है तो चलते चलते आप संगीत प्रेदियों से किया करना चाहते हैं और लोगों से किया करना चाहते हैं हमें संगेश करना चाहिएगे प्रचा Nicki करने कोशिश करें एक ही राग अगर बार बार आप सुनेंगे ना आपको अच्छा लेगने लगे और मुझे बिश्वास है यह होगा समझ होती है हम समझ आते हैं कोई करते है हम समझें समझ गए भूल जाएंगे सुद्बू खो जाएंगे कहां बैटे हैं हम चाहते हैं कि आपका प्रयास चल र झाल झाल